दोस्तों, मैं वैभव आपका Horizon Academy में स्वागत करता हूं। आज का जो वीडियो इस वीडियो में देखना है slip gauge का प्रॉब्लम। इसके पहले भी मैंने एक आपको slip gauge का प्रॉब्लम लिया है, वो आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं, नहीं तो फिर मैं ऊपर आई बटन में आपको लिंक दे दूंगा, वहां से भी आप देख सकते हैं। मैंने उसमें आपका थोड़ा सा slip gauge का प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करना है उसका बेसिक बताया है। पहले वो प्रॉब्लम देख लीजिए, फिर ये प्रॉब्लम पे आइए, क्योंकि इस प्रॉब्लम में मैं ज़्यादा बेसिक नहीं लेने वाला हूँ। अगर ये वीडियोज़ आपको अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए, और आप कमेंट भी कर सकते हैं। अगर कमेंट में आपको कुछ लगता है इस वीडियो में कुछ इम्प्रूवमेंट के चांसेस है या कुछ खामियां हैं, वो भी आप उसमें बता सकते हैं। तो वीडियो की तरफ बढ़ते हैं कि स्टेटमेंट कुछ इस तरह से है, list the minimum number of slip gauges to be brought together to produce an overall dimension of forty six point six three five using M eighty seven pieces. आपको क्या करना है, ये डायमेंशन बिल्ड करना है ये एम एटी सेवन का सेट यूज़ करके। और मेन रूल क्या है इसमें कि आपको क्या करना है, मिनिमम slip gauges यूज़ करने हैं। आपको जो सेट दिया है कुछ इस तरह से है, सेट में रेंज है, स्टेप है और पीसेस है। रेंज क्या रहती है कि रेंज में आप कंसिडर कर सकते हो, देखो टेन टू नाइन्टी है। टेन टू नाइन्टी मतलब क्या कि टेन से लेके नाइन्टी तक आपके क्या है slip gauges है, लेकिन उसकी स्टेप क्या है, मतलब वो किस साइज़ में इंक्रीज़ होते जा रहे हैं, किस साइज़ में, वो टेन एम एम के साइज़ में इंक्रीज़ हो रहे हैं। मतलब आपके अगर स्लिप पहली स्लिप टेन टू नाइन्टी में की टेन है तो दूसरी स्लिप में क्या करना है आपको, टेन में टेन ऐड करना है, तो वो कितना हो जाएगा ट्वेंटी। फिर ट्वेंटी में क्या ऐड करना है थर्टी, सॉरी ट्वेंटी में क्या ऐड करना है टेन, तो आपका हो जाएगा थर्टी। थर्टी में टेन ऐड कर दो फोर्टी। ऐसे टेन टेन आपको क्या करना है, हर एक स्लिप में ऐड करते जाना है, तो आपका क्या होगा ten twenty thirty forty fifty sixty seventy eighty ninety, ऐसी आपकी रेंज रहती है। आपको step most of the student में क्या होता है, स्टेप का प्रॉब्लम आता है उनको। और फिर ये टोटल आप ऐड करोगे तो वो सत्तासी हो जाएगा। अभी ये जो प्रॉब्लम है forty six point six three five को कैसे सॉल्व करते हैं, देखो पहले मैं यहाँ पे लिख देता हूँ forty six point six three five. जैसे कि रूल आपको पता है, आपको क्या करना है, पहले ये जो फाइव है इसको एलिमिनेट करना है। अगर मुझको फाइव को एलिमिनेट करना है तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे फाइव लिख देता हूँ, इसको माइनस कर देता हूँ। लेकिन वो जो ऐसी स्लिप है पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो फाइव की, मेरे पास है क्या यहाँ पे one point zero zero five की है, यहाँ पे भी एक one point zero zero five की स्लिप रहेगी। कैसे देखो, one point zero zero one है, उसके बाद वन पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो, उसमें ये ऐड करते जाना है, one point zero zero two, one point zero zero three, one point zero zero four, one point zero zero five, वो भी है मेरे पास, लेकिन ये तो हो ही नहीं सकता क्योंकि इसकी साइज़ कैसे इंक्रीज़ होती जा रही है, one point zero one, one point zero two, one point zero three ऐसे। तो मेरे पास Zero point zero zero five की स्लिप नहीं है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, ये ज़ीरो को हटा के यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, वन लिखना पड़ेगा। अगर मैं ये ये स्लिप यूज़ करो, नहीं तो इसमें की जो स्लिप है वो भी आज यूज़ कर सकते हो। कंसिडर करो मैंने ये स्लिप यूज़ किए, और उसका और एक फार्मूला है। अगर आपने कंसिडर करो इसमें से आपने टेन में की स्लिप यूज़ की है तो वापस आपके पास वो बॉक्स में टेन की स्लिप नहीं रहेगी, ये आपको याद रखना है। एक स्लिप आप एक ही बार यूज़ कर सकते हो, वापस रिपीट नहीं यूज़ कर सकते। मैंने यहाँ पे लिखा तो क्या होगा, forty five point six three. अभी मुझे ये क्या करना है, थ्री एलिमिनेट करना है, तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे ऐसे लिख दे, इसको माइनस कर देता हूँ। पॉइंट ज़ीरो थ्री की स्लिप है मेरे पास, यहाँ ये ये ग्रुप में नहीं रहेगी, ये तो ये one point zero one, one point zero two, one point zero three, one point zero three की है, लेकिन मेरे पास पॉइंट ज़ीरो थ्री की स्लिप नहीं है। मैं अभी क्या करता हूँ, ये प्रॉब्लम को वन पॉइंट ज़ीरो थ्री लिख देता हूँ। यहाँ पे वन पॉइंट ज़ीरो थ्री लिखने के बाद क्या हो जाएगा, थ्री एलिमिनेट हो जाएगा, six, forty four point six. अभी मुझे सिक्स को एलिमिनेट करना है, मेरे पास पॉइंट सिक्स की स्लिप है क्या, नहीं। यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या है, पॉइंट फाइव है। पॉइंट फाइव के बाद स्टेप साइज़ क्या इंक्रीज हो रही है, पॉइंट फाइव के बाद पॉइंट फाइव ऐड कर दो उसमें तो वन हो जाएगा। वन में वापस पॉइंट फाइव ऐड कर दो तो वन पॉइंट फाइव हो जाएगा। वन पॉइंट फाइव में वापस पॉइंट फाइव ऐड किया दो हो जाएगा। लेकिन पॉइंट सिक्स किसी भी इसमें नहीं आ रहा है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसमें भी आप देखोगे तो इसमें भी पॉइंट सिक्स नहीं आता है, तो आपका प्रॉब्लम यहाँ आ जाके क्या हो रहा है, रुक रहा है। तो अभी मैं इसको क्या करता हूँ, ये प्रॉब्लम को यहाँ तक, ये जो स्टेप है ये स्टेप हमने यहाँ पे गलत किया है, तो इसको यहाँ तक क्या कर देता हूँ मैं, रफ कर देता हूँ। तो मैं क्या कर सकता हूँ, देखो अभी मुझे थ्री एलिमिनेट करना है। थ्री एलिमिनेट करने की जगह मैं क्या करता हूँ, और एक यहाँ पे ऐसे एक ये करता हूँ, ऐसा एक इसके साथ न्यूमेरिक लेता हूँ, तो ये क्या हो जाएगा, मेरा जो नीचे का जो आंसर है वो थोड़ा सा राउंड फिगर आ जाएगा। कैसे, मतलब पॉइंट फाइव के डिजिट में आ जाएगा। देखो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे वन पॉइंट वन थ्री का स्लिप लिया। कहाँ से लिया वन पॉइंट वन थ्री का स्लिप, यहाँ से। देखो one point zero one, one point zero two, one point zero three, one point zero four, one point zero five, one point zero six, one point zero seven, one point zero eight, one point zero nine, one point one zero, one point one one, one point one two, one point one three. यहाँ से मैंने क्या किया, वन पॉइंट वन थ्री का स्लिप लिया, तो क्या हो जाएगा, मेरा थ्री एलिमिनेट हो गया। यहाँ पे देखो क्या आया, अभी फाइव आया, ठीक। फिर यहाँ पे फोर्टी फोर पॉइंट फाइव आया। अभी ये जो फोर पॉइंट फाइव है इसको मैं क्या कर सकता हूँ, देखो इसमें मैं और स्टेप बढ़ा सकता हूँ। कैसे बढ़ा सकता हूँ, देखो मैं क्या करता हूँ, अभी फाइव एलिमिनेट करना है, तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे यहाँ से ये जो पॉइंट फाइव की स्लिप है ये क्या करता हूँ यहाँ पे ले लेता हूँ। तो क्या हुआ, ये फोर्टी फोर हुआ। फोर्टी फोर होने के बाद मैं क्या करता हूँ, यहाँ यहाँ पे क्या होगी, वापस फोर एम एम की स्लिप रहेगी, वो फोर एम एम की स्लिप ले लेता हूँ यहाँ पे, तो कितना रहेगा, चालीस रहेगा। फिर ये जो है ten twenty forty thirty forty, यहाँ से क्या लूँगा, फोर्टी की स्लिप लूँगा, तो नीचे क्या आएगा, ज़ीरो ज़ीरो आएगा मेरा, ठीक, ज़ीरो ज़ीरो आ रहा है। तो अभी देखो कितने स्लिप हो गई, काउंट करो, वन टू थ्री फोर और ये लास्ट वाली फाइव, ये पांच स्लिप हो रही है। लेकिन मैं यहाँ पे जो है और एक और एक ट्रिक लगा सकता हूँ। कैसे लगा सकता हूँ, देखो मैं ये स्टेप यहाँ पे लिख देता हूँ फोर्टी फोर पॉइंट फाइव। तो मैं ये पॉइंट फाइव की जगह पे क्या कर सकता हूँ, यहाँ पे जो फोर पॉइंट फाइव की स्लिप है वो वो यूज़ करूँगा। यहाँ पे फोर पॉइंट फाइव की स्लिप यूज़ की मैंने, तो नीचे क्या रहा, फोर्टी रहा। तो मैं वापस फोर्टी की स्लिप ले लेता हूँ, तो नीचे क्या हुआ, ज़ीरो ज़ीरो। तो देखो अभी वन टू थ्री और ये फोर, मतलब अगर मैं यहाँ पे पॉइंट फाइव की जगह पे one point four point five का स्लिप लेता हूँ तो क्या हो जाती है, मेरे एक स्लिप कम हो जाती है। और रूल क्या है अपना, by the use of minimum number of slip gauges आपको क्या करना है, प्रॉब्लम सॉल्व करना है। ऐसे ये प्रॉब्लम था, one point zero zero five का स्लिप लिया, बाद में वन पॉइंट वन थ्री का, फिर फोर पॉइंट फाइव का और फिर फोर्टी का। आप देख सकते हो एक बार प्रॉब्लम।